Hello everyone welcome back to another video I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी ज़िंदगी में। एंड आज आपके सामने खड़ी है all new Toyota Urban Cruiser Hyryder का Base Model Hybrid में। वैसे तो ये एस मॉडल है बट मैं आपको समझा देता हूँ भाई, मैं इसे Base Model क्यों कह रहा हूँ। पहले ना बैजिंग देख लो, इधर एस की और Hybrid की, इससे नीचे ना ई भी आता है बट वो Hybrid में नहीं आता है। यानी कि ये ना Hybrid वाले इंजन का ना Base Model है। टोटल ना आपको इसमें ना चार मॉडल मिलते हैं E S G V but जो ई है, जैसे मैंने आपको बताया Hybrid में नहीं आएगा, जो आता है वो आता है मारुति के के फिफ्टीन सी सीरीज वाले इंजन में। तो तभी मैं इसे कह रहा हूँ भाई Hybrid का Base Model यानी कि एस एंड इस video में ना हम यही जानेंगे कि भाई इसमें आपको क्या क्या चीजें मिलती हैं क्या क्या नहीं। इससे पहले ना मैंने इसके जो जी मॉडल है ना उसकी भी video डाली है, आई बटन पे ना आप वो भी देख सकते हैं। फिलहाल तो ना सबसे पहले हम बात करते हैं इंजन स्पेसिफिकेशन की। इसमें ना आपको 1500 सीसी का इंजन मिल जाता है विद 0.75 वॉट्स वाली बैटरी, जो कंबाइन होकर ना आपको प्रोवाइड करते हैं 116 bhp with 141 Nm of torque. And जो दूसरा इंजन है मारुति वाला, उसमें आपको मिलती है 103 bhp with around 136 Nm of torque. But यार जो ये वाला इंजन है ना, जो इसकी माइलेज है ना, वो है अराउंड 28 kmpl, मतलब 116 bhp। वैसे ही आपको पावर ज़्यादा मिल रही है मारुति वाले इंजन से और माइलेज भी ज़्यादा मिल रही है, लाजवाब। एंड अब इंजन स्पेसिफिकेशन की बात हो चुकी है, फ्रंट से स्टार्ट करें ना, इधर आपको मिल जाता है टोयोटा का लोगो, बट इधर आप देखो भाई ग्रिल में जो टेक्सचर है ना, ये मैंने लास्ट video में भी बताया था, बहुत ही बढ़िया लगता है। एंड जो एक क्रोम ट्रीटमेंट है ये इधर तक जाता है, इधर आपको डीआरएल्स मिल जाती हैं विद इंडिकेटर। एंड नीचे ना आपको हेडलाइट मिल जाती है, प्रोजेक्टर बेस हेडलाइट मिल जाएगी, बट ये सारा हेलोजन सेटअप है, कोई भी ना इसमें आपको फॉग लाइट नहीं मिलती है। फ्रंट से देखें ना यार, बिल्कुल ही टॉप मॉडल वाली इसमें आपको लुक मिलती है। एंड नीचे ना आपको स्किड प्लेट मिल जाती है जो कि है ग्रे कलर की। ग्रैंड विटारा में ना आपको सिल्वर कलर की मिलती है, बट इसमें आपको ग्रे कलर की मिलती है। बट जो मुझे अच्छी बात लगी ना यार कि बिल्कुल ही एग्जैक्ट टॉप मॉडल वाली लुक आ रही है। उधर ना ये देखो टॉप मॉडल भी खड़ा है, देखो बिल्कुल एग्जैक्ट लुक भाई, कोई बता ही नहीं सकता कि ये एस मॉडल है अनलेस आप बैजिंग देखें या फिर आप देख सकते हैं इसमें आपको अलॉय व्हील्स नहीं मिलते हैं। हाँ इधर से आप बता सकते हैं कि हाँ भाई ये तो एस मॉडल है। इसमें ना आपको टायर साइज तो सेम मिलता है two fifteen R seventeen, but जो इसके अपर वेरिएंट्स हैं उसमें ना आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, बट इसमें ना आपको कोई भी डायमंड कट अलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे। एंड इधर आपको मिल जाएगी अगेन Hybrid की बैजिंग। एंड ओआरवीएम्स की बात करें ना, इधर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं, बट कोई 360 कैमरा वगैरह नहीं मिलता है, वो केवल आपको टॉप मॉडल में मिलेगा यानी कि वी मॉडल में। एंड डोर हैंडल्स की बात करें, क्रोम ट्रीटमेंट नहीं मिलता है, बॉडी कलर ही डोर हैंडल्स है। एंड मुझे तो पर्सनली ना बॉडी कलर ही डोर हैंडल्स पसंद है। रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, ये भी बिल्कुल टॉप मॉडल वाला हिसाब है भाई, सेम डोर हैंडल्स हैं। एंड अब बैक साइड पे आ जाते हैं, इधर से आप भर सकते हैं फ्यूल, पेट्रोल ही इसमें आपको मिलता है, कोई डीजल का ऑप्शन नहीं मिलता है। 45 लीटर्स का ना इसका फ्यूल टैंक है। एंड अब पीछे से बात करें ना कार की भाई, ये देख सकते हैं आप इसकी टेल लाइट्स। पीछे से ना पर्सनली मुझे ना ग्रैंड विटारा की लुक ज़्यादा पसंद आती है, बाकी तो कमेंट सेक्शन में आप बताना आपको किसकी लुक ज़्यादा पसंद आती है। फ्रंट से नो डाउट भाई hyryder की लुक बढ़िया है, बट यार बैक से तो ना ग्रैंड विटारा की ना कोई भी रीस नहीं है, मतलब कि जो थ्री डी टेल लाइट्स है ना मारुति की, वो लाजवाब हैं।
इधर आपको मिल जाए टोयोटा का लोगो, एस की बैजिंग, हाइब्रिड की बैजिंग। मारुति ना कोई भी बैजिंग नहीं देता है भाई, उनके नाम इतने बड़े अल्फा जेटा वगैरह, बट ये दे देते हैं S E G V Urban Cruiser Hyryder. And reverse camera इसमें आपको मिल जाता है, भले ही ये हाइब्रिड का Base Model है बट स्टिल रिवर्स कैमरा मिल रहा है, जो कि बढ़िया चीज़ है। नीचे आपको अगेन ग्रे कलर की स्किड प्लेट मिल जाती है, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं एंड इधर आपको मिल जाएगा डिफोगर, बट कोई रियर वाइपर नहीं मिलेगा। एंड शार्क फिन एंटीना मिल रहा है ऊपर, जो कि अच्छी बात है। बट इसमें ना आपको सनरूफ नहीं दिखेगी भाई, सनरूफ इसमें नहीं मिलती है जैसे कि इसके अपर वेरिएंट्स में मिलती है। एंड एक बार ना मैं आपको इसकी की भी दिखा देता हूँ भाई, सेम भाई वैसी ही की है, ओजी की मारुति वाली टोयोटा का logo, lock unlock and की मैं एक बार अंदर रख देता हूँ। बट अब हम डोर ट्रिम की बात करें ना कार के, फैब्रिक ट्रीटमेंट इसमें आपको मिलेगा, कोई भी सॉफ्ट टच ट्रीटमेंट इसमें आपको नहीं मिलता है जैसे कि अपर वेरिएंट्स में मिलता है। बट फैब्रिक ट्रीटमेंट भी ना यार बढ़िया लग रहा है। एंड ये कॉफी ब्लैक इंटीरियर तो भाई इसका है ही लाजवाब, ना ही कोई इधर पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट मिलेगा, पावर विंडोज मिल जाती हैं, बट अच्छी बात है भाई ओआरवीएम फोल्ड हो जाएंगे, एडजस्ट हो जाएंगे। नीचे बोतल होल्डर, कुछ स्पेस। एंड सीट एडजस्टमेंट की बात करें ना, हाइट आप एडजस्ट कर सकते हैं, रिक्लाइन कर सकते हैं, स्लाइड कर सकते हैं। एंड अब ना मैं कार के अंदर चलता हूँ, इधर आपको मिल जाता है पुश स्टार्ट बटन जो कि है ब्लू कलर का। इधर आप देख सकते हैं बिल्कुल ही खाली है भाई, हेड्स अप डिस्प्ले, 360 कैमरा वगैरह का कुछ भी बटन वगैरह नहीं मिलता है। एंड यस, जो हाइब्रिड है ना भाई, वो केवल आपको ना ऑटोमेटिक में ही मिलती है। एक बार ना मैं कार स्टार्ट भी आपको करके दिखा देता हूँ। ज्यादातर ना कार आपकी ईवी पे ही स्टार्ट होगी, बट यार इंजन रिफाइनमेंट की बात करें ना, इसमें ना आपको थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है जो कि ऐसा ना इतना रिफाइंड नहीं है। जो ग्रैंड विटारा मतलब कि जो मारुति वाला इंजन है ना, वो ज़्यादा रिफाइंड है क्योंकि भाई वो है फोर सिलेंडर। बट ठीक है, जो इसकी परफॉर्मेंस है ना ऐसा उससे तो बढ़िया है क्योंकि भाई 116 bhp बहुत ही ज़्यादा होती है। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें, टिल्ट है, टेलीस्कोपिक है, क्या बात है यार, ये तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। एंड सबसे जो मेन अट्रैक्शन है ना कार की, वो है ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इसमें ना आपको 101% डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जो कि बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इधर से आप ये कंट्रोल कर सकते हैं, मैंने लास्ट वीडियोस में भी बताया है, ये तो बिल्कुल ही सेम चीज़ है, तो इसे अभी हम ज़्यादातर कवर नहीं करेंगे भाई। बट अब बात करते हैं Infotainment Screen की। Infotainment Screen ना इसमें आपको छोटी मिल जाएगी भाई, सेवन इंच की। यूआई वगैरह तो अच्छी बात है कि भाई पुराने वाला नहीं है जो बलेनो वगैरह में आता था, यूआई वगैरह चेंज है। But yes, Apple CarPlay and Android Auto जैसे ना इसमें आपको फीचर्स मिल जाएंगे जो कि है वायरलेस। इधर आप देख सकते हैं वाईफाई का लोगो। एसी वेंट्स वगैरह की बात करें, कोई भी ना पियानो ब्लैक फिनिश ट्रीटमेंट नहीं है, बट नीचे आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक एसी, जी हाँ। एंड इधर आपको मिल जाएगा ट्रैक्शन ऑफ करने का बटन, इधर आपको मिल जाता है बारह वोल्ट का सॉकेट, यूएसबी सॉकेट, कुछ खाली स्पेस, वायरलेस चार्जर इसमें नहीं है। एंड जैसे मैंने आपको बताया भाई ऑटोमेटिक वेरिएंट है ये, तो P R N D B, B मतलब कि ब्रेक रीजनरेशन। इधर आपको मिल जाएंगे ईवी मोड के बटन, ड्राइव मोड के बटन। ड्राइव मोड में प्रेस करता हूँ, power mode and eco mode. But इधर कोई वेंटिलेटेड सीट्स के भाई बटन आपको नहीं मिलेंगे। मैनुअल हैंड ब्रेक मिल जाती है, टू कप होल्डर्स मिल जाएंगे। आर्मरेस्ट की बात करें तो एडजस्टेबल आर्मरेस्ट है, स्पेस भी ठीक ठाक है। एंड ग्लव बॉक्स भी आप देख सकते हैं भाई, ऐसा कुछ है ग्लव बॉक्स।
बट यार इसमें ना कोई सॉफ्ट टच नहीं मिलता है तो ना आपको थोड़ा बहुत लगेगा कि भाई एक अपर वेरिएंट ले लेते हैं, क्योंकि उसमें आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है। बट जो प्लास्टिक का ट्रीटमेंट है ना वो भी बढ़िया है। एंड उसके अलावा सीट्स की बात करें, कोई भी लेदराइज सीट कवर्स इसमें आपको नहीं मिलते, बट जो फैब्रिक ट्रीटमेंट है ना ये भी ना मुझे तो बढ़िया लग रहा है। बट जो मेरी पर्सनल फेवरेट है ना वो तो लेदर वाली है भाई, जो उसमें कंफर्ट है ना वो है नेक्स्ट लेवल। एंड सीट्स को ना वैसे मारुति तो बोलते हैं स्कल्प्टेड सीट्स, सेम ही सीट्स हैं, जो सीट का कंफर्ट है ना वो भी नेक्स्ट लेवल है। एंड यार अगर आप लोग अभी तक इस video में बने हुए हैं तो प्लीज चैनल को ना सब्सक्राइब कर देना, it will mean a lot to me. But अब वापस बात करते हैं हम कार की। इधर आपको मिल जाते हैं सनशेड, मिरर मिल जाएगा बट कोई लैंप वगैरह नहीं मिलेगा। एंड इधर कैबिन लाइट्स की बात करें, हेलोजन कैबिन लाइट्स मिल जाएंगी बट कोई सनरूफ इसमें आपको नहीं मिलती है। ऑटोमेटिक आईआरवीएम भी नहीं मिलेगा, मैनुअल इसमें आपको आईआरवीएम मिलेगा। एंड इस वाले सनशेड की बात करें, इधर भी ना आपको मिरर मिल जाएगा बट कोई लाइट वगैरह नहीं मिलेगी। एंड फ्रंट से तो ना कार कुछ ऐसी ही है। अब रियर में जाने से पहले ना इसकी प्राइसिंग की बात करें ना, एक्स शोरूम ना आपको पड़ेगी पंद्रह लाख ग्यारह हजार की। एंड ऑन रोड तो वही बात है, स्टेट टू स्टेट ना ये वेरी करेगी, बट यार पंद्रह लाख ग्यारह हजार मतलब कि मुझे तो ना बढ़िया लग रही है। जैसे कि ये पंद्रह लाख ग्यारह हजार की पड़ रही है और जो इससे ऊपर वाला वेरिएंट है ना वो अराउंड ढाई लाख रुपए प्लस जाएगा। बट उसमें ना आपको यार अच्छे खासे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे मेनली यार सनरूफ, जो मेन अट्रैक्शन है ना कार की, पैनारोमिक सनरूफ मिल जाएगी, बट इसमें आपको वो नहीं मिलती है। एंड ये सनरूफ के साथ साथ ना अलॉय व्हील्स का भी भाई मेजर डिफरेंस है, अलॉय व्हील्स भी नहीं मिलते हैं। इससे अपर वेरिएंट्स में ना आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स भी मिल जाते हैं। सो यस, फिलहाल तो ना यार कार के मैं बैक साइड पे जाता हूँ, पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ भाई कि कार कैसी है। बट उससे पहले ना मैं आपको ना कार का एक बार बूट भी दिखा देता हूँ भाई। जो मेजर डिसएडवांटेज होता है ना इन कारों में, Hybrid कारों में, वो यही होता है कि भाई जो बूट स्पेस है ना अराउंड 255 लीटर्स का है। बट जो अच्छी बात है 60-40 स्प्लिट का ना इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है। एंड इधर आपको पार्शियल ट्रे भी मिल जाएगी। एंड ये व्हील कैप्स पड़ी हैं भाई, इधर आप व्हील कैप्स लगा लेना तो इतनी गंदी लुक वगैरह नहीं आएगी। बट यार कंपनीज को ना देखना चाहिए कि भाई अच्छी खासी आप एवरेज दे रहे हो Hybrid में, बट यार बूट स्पेस तो थोड़ी इंक्रीज करो। 255 लीटर्स कितनी ही कम है। एक्स यू थ्री हंड्रेड को पता ही है कितना बदनाम करते हैं, इसका भी वही हाल है। बट ठीक है, बूट मैं बंद करता हूँ। एंड बात करते हैं कार की रियर डोर्स की। अगेन फैब्रिक ट्रीटमेंट इसमें आपको मिल जाता है, बॉटल होल्डर, कुछ स्पेस। एंड अब चलते हैं कार के अंदर। जो बढ़िया बात है ना, इधर आपको मिल जाते हैं रियर एसी वेंट, दो यूएसबी सॉकेट, इधर कुछ स्पेस एंड तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल रहे हैं यार, लाजवाब। सेंटर आर्मरेस्ट भी मिल रही है। एंड पीछे से ना डैशबोर्ड की कुछ ऐसी लुक है। नो डाउट यार कार ना प्रीमियम तो बहुत ज्यादा फील होती है। बाकी ना कमेंट सेक्शन में आप बताना आपको ये कार कैसी लग रही है कैसी नहीं। जो मुझे मेजर डिफरेंस लगा ना भाई, जैसे दो ढाई लाख का जो इसमें प्राइसिंग का तो है ही, बट सनरूफ का, जिसको मतलब कि सनरूफ से इतना लेना देना नहीं है, 360 कैमरा से, हेड्स अप डिस्प्ले से, वो तो ना इस वेरिएंट पे जा सकता है, क्योंकि भाई आपको मिल रही है Hybrid Car पंद्रह लाख ग्यारह हजार एक्स शोरूम में। ऑन रोड अराउंड सोलह साढ़े सोलह तक की आपको पड़ जाएगी। वैसे तो स्टेट टू स्टेट वेरी करेगा जैसे मैंने आपको बताया। बट यार माइलेज इसकी 28 की एमपीएल बहुत ही ज्यादा होती है। सो इस कमेंट सेक्शन में आप अपने ओपिनियन भी देना, आप ये वाला वेरिएंट प्रेफर करेंगे या फिर नहीं करेंगे। फिलहाल तो ना इस video को ना मैं यहीं पे एंड करता हूँ। एंड मुझे तो यार ओवरऑल ना कार नो डाउट बढ़िया लगती है। लुक की बात कर लो, ये देखो भाई जो इसकी डीआरएल्स जल रही हैं, प्रीमियम तो ना आपको कार फील होएगी। एंड फ्रंट से तो जैसे मैंने आपको बताया बिल्कुल ही ये टॉप मॉडल ही लगता है। सो यस, फिलहाल ना इस video को मैं फाइनली यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको video पसंद आई है video को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then bye bye, take care.